जैहिन साथियो मैं अमजद स्वाज़त करता हूँ आप सभी का आपके और हमारे इस यूटूब चैनल पोलिटेक्निक पे साथियो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार पोलिटेक्निक फर्स सेमेस्टर के सिलेबस के बारे में दखिये अगर आप बिहार पोलिटेक्निक में फर्स सेमेस्टर में अगर एडिमिसन लेते हैं तो जितने भी सारे बिहार पोलिटेक्निक के ब्रांचे जहें उन्हें जो हैं दो पार्ट में डिभाइट किया जाता है पहला जो है गुरूप A और दूसरा जो है गुरूप B तो आज हम बात करेंगे गुरूप A के सिलिबस के बारे में तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि गुरूप A में कौन-कौन से ब्रांचे जाते हैं तो गुरूप A में आते हैं सर, Electrical, Mechanical और Computer Science इन तीनों ब्रांच के छोड़ के अगर आपने कोई और ब्रांच लिया है तो आप जो है गुरूप B के अंतरगत आते हैं अगर आपको यह तीनों ब्रांच है तब आप A के अंतरगत आते हैं तो आज की इस वीडियो में हम group A वाले बच्चों का syllabus के बारे में जिक्र करेंगे वह भी पूरे detail के साथ और जो बच्चे group B के हैं वो जो है इस चैनल को subscribe कर ले क्योंकि बहुत जल्द उनके बीच group B के syllabus लेके मैं आने वाला हूँ दुनिया में और दिखाते हैं कि group A वाले बच्चे का क्या-क्या syllabus है और उन्हें क्या-क्या पढ़ना है जैसा क्या आप देख सकते हैं आपके सामने हमने syllabus को यहाँ पर खोल दिया है या लिखा गया है State Board of Technical Education बिहार सबस्क्राइब बता दे कि आपका जो और बच्चे है उन्हें जब्च पढ़ना है और पर कौन-कौन सा पढ़ना है और आपको दिखाते हैं तो आपको पढ़ना है Mathematics 1, Applied Physics 1, Applied Chemistry, Communication Skills in English, Engineering Graphics ये टोटल जो है आपको 5 सब्जेक्ट पढ़ना है आपको बता दे कि परतेक सब्जेक्ट का एक्जाम जो होगा आपका 100 मार्क्स का होगा जिसमें आपका 70 मार्क्स जो होगा एक्स्टरनल होगा यानि कहीं सेंटर जाएगा और 30 मार्क्स ते एक्जाम जो है आपके कॉलेज मी होगा तो आप समझ गया होगी कि आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ना है एक फिर से देख लिजिए Mathematics 1, Applied Physics 1, Applied Chemistry, Communication Skills in English and Engineering Graphics आपको ये 5 पेपर को जो है पढ़ना है चलिए आपको पूरा डिटेल में बताते हैं कि की सब्जेक्ट में कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ना होगा ये तो सारा आपका थियोरी है लेकिन Practical का भी एक्जाम सा आपको देना पढ़ेगा चलिए देखते हैं कि प्रेक् प्रेक्टिकल रहेंगे और रहेगा तो चलिए आपको दिखाते हैं कि कौन-कौन सा रहने वाला है तो आपका प्रेक्टिकल जो कोलेज में होगा और तीन पेपर जो है टर्म वर्क जो की कॉलेज में होगा यानि कुल मिलाके आपको ग्यारे पेपर यहाँ पर पढ़ना है लेकिन इक आपको प्रेक्टिकल एंड सेंटर का एक्जाम मिलाके टोटल एक्जाम तो आई आप दिखाते हैं कि कौन से सब्जेक्ट में क्या-क्या प तो कि आपको पढ़ना है कितना सारा टाफ यूनिट तो इसके अंदर जो हैinter मेली अगर को देखा जारके तर शीर्म एपना है तो टीन अखाना है के लिएंगा का पर आफ सकते हैं मेंनि पर ट्रुयामेटी पर आपको ठीकली औरत यहां अग्तित निची वरश की आकी था बस जो की होगा applied physics one का तो यह देखते हैं कि इसके अंदर जो है आपको कौन कौन से chapter को पढ़ना है तो यहां पे पढ़ना है तो फिजिकल वड यूट एन मेजरमेंट जो कि आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा उसी का यह प्तों से एडवार्स भर्जन आपको पढ़ने को मिलेगा चैप्टर वन में और दूसरा चैप्टर है यह है फोर्स एंड मोशन जो कि आप नाइन्थ में भी इसके बारे में परप्वर्टिज ऑफ मेटर और वहीं वन लास्ट जो यूनिट है हुआ है हीट अन्थ हर्मो मेटरी तो यह सारे छे चैप्टर जो है आपको फिजिक्स में पढ़ना है आए देखते हैं कि आगला जो है सब्जेक्ट कौन सा है और इसके अंदर कौन-कौन से चैप्टर और तीसरा जो यूनिट है वह आपका इंजिनियरिंग मेटेरियल जैसे कि आप देख सकते हैं और चौथा यूनिट है आपका केमेस्टरी में उसका नाम है केमेस्टरी और फ्यूल और लुब्रिकेंट्स और पांच जो है इलेक्ट्रो केमेस्टरी आपको पढ़ना है यान यह पांच चैप्टर को आपको क्या करना है पढ़ना है अगला जो सबज़क्ट कोन सा है और उसके अनदर कॉन कोन सबढ़ने है तो इसका नाम है इसके की जिह सब कॉनिकेट करेंगे और वहीं बात युनिट सेकेंड की तो युनिट सेकेंड में परना है effective communication and communication barriers युनिट में आपको है थार्ड युनिट में आपको लेडिंग परने सन्वाइं ओहीं बात करें सर्जी आगे फोर्थ परना है फॉर्मल रिटेन इसकील फॉर्फेशनल राइटिंग यानि लेटर कैसे लिखेंगे कहीं और भी अप्लिकेशन लोगा लिखने का सिखाया जेगा आपको फॉर्थ इनुट में और फार्ट इनुट है यानि फिफ्फ इनुट जो है इसमें पढ़ा जाएगा आपको भेकलेव लुए को पढ़ना है संप्रेशन सिधान्त बहार पढ़ना है वहीं इवर्फ स्केंड की बात करे तो वे वसाइक उतरक्रिक्ष्टा हे तुब बहार को सल नहीं हिंदी मेडियम में आपको पढ़ना है यहापए देखिए दो हीश्वी चैप्रिर आपको पढ़ना है लिए ह ड्रोइन्ग के जो बेसिक एलिमेंट होता है उसके बारे में पढ़ाया जाएगा साई स्बादया बताया जाएगा परकिंगर या इनिरीट को षिर्ट हैं से आपको क्या की जगा बनाने के शिखा से अगा के बारे में आपको बताया जाएंगे इस फोर्थ उनिट में वहीं बात करें पूरा चैप्टर जो है पूरा सब्जेक्ट होता है तो आपको हमने बता दिया कि आपको जो है चैप्टर पढ़ने है कौन को सब्जेक्ट पढ़ना है आपको कॉपी पढ़ना है ठीक है तो आज की वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रिस कर दीजिएगा क्योंकि इस तरह से हर छोटी बड़ी अपडेट आपकी जानका हराइब आपकी जाळऑर अपकी जारेवाद है